फिल्टर का प्रयोग करते समय हमें केवल फिल्टर्स के पैरामीटर्स के वैल्यू पर ही ध्यान नहीं देना होता है, बल्कि उनके सीक्वेंस पर भी ध्यान देना पड़ता है कि आपने कौन सा फिल्टर किसके बाद लगाया है। अर्थात फिल्टर टैब में उनका कौन सा ऑर्डर है कि कौन सा फिल्टर पहले लगा है, कौन सा फिल्टर जिसके बाद लगा हुआ है। जैसे कि हम यहाँ पर एक टिंट लगाते हैं, आपने टिंट लगा दिया। अब देखिए सारी की सारी क्लिप आपकी ब्लैक एंड व्हाइट हो गई। यदि यहीं पे सेफिया को उठा करके इसके बाद लगा देंगे, सेफिया का इफेक्ट ग्रीनिश इफेक्ट देगा। तो यहाँ पर इनके दूसरों के क्रम में भी परिवर्तन आने से आपके इफेक्ट में परिवर्तन आ जाता है। यही हम आपको बताना चाहते हैं कि इसमें परिवर्तन किस प्रकार आता है और कैसे किया जाता है। क्लिप में फिल्टर्स के क्रम को बदलने के लिए सबसे पहले क्लिप पर डबल क्लिक करें, वो आपको बीवर में लोड हो जाएगी। बीवर में लोड होने के बाद आप फिल्टर टैब में जाएं, यहाँ पर आपको सारे फिल्टर्स का सीक्वेंस मिल जाएगा, जिस सीक्वेंस में जो लगा है। हम आपको बताना चाहते हैं इसमें इनका इफेक्ट भी इसी सीक्वेंस में यूज होता है जिस सीक्वेंस में ये प्रयोग किए जाते हैं। मतलब जो पहले लगाया गया है तो उसका इफेक्ट पहले आएगा, फिर उसके बाद में आएगा, तो जब सबसे लास्ट में आएगा उसके पैरामीटर्स में परिवर्तन करने पर सारे नीचे के प्रयोग किए गए सभी फिल्टर्स पे उसका प्रभाव सबसे ज़्यादा शो करेगा। यदि हम चाहते हैं इनके पैरामीटर्स को परिवर्तन करना तो ये भी एफसीपी में करना संभव है। जैसे कि हमने यहाँ पे लगाया, ये टिंट नीचे लगा हुआ है और सेफिया ऊपर लगा हुआ है। यदि हम चाहते हैं कि टिंट जो है ना सेफिया के ऊपर प्रयोग किया जाए तो हम इसको पिक करें और ड्रैग करके इसके नीचे लेकर के आ जाएं और नीचे एरिया में आकर के यहाँ ड्रॉप कर दें और कैनवास में देखेंगे इसका परिवर्तन हो गया है। यहाँ पर इसका परिवर्तन देखने के लिए यदि हम थोड़ा सा इसके वैल्यू को कम करें तो आप देखें ग्रीनिश इफेक्ट आ रहा है। यदि हम यहाँ से इसकी वैल्यू को रेड करें तो रेड इफेक्ट भी आपको दिखाई पड़ेगा। इस तरीके से हम पूरी क्लिप पे प्रयोग किए गए फिल्टर्स के क्रम को भी परिवर्तित करके आप अपने इफेक्ट में परिवर्तन ला सकते हैं, यानी इसको कस्टमाइज कर सकते हैं। सीक्वेंस से आपके इफेक्ट में काफ़ी प्रभाव पड़ता है। ये सोच समझ कर ही इनके क्रम को निर्धारित करना चाहिए कि कौन फिल्टर किसके बाद लगना चाहिए, इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। इससे रिलेटेड हम आपको एक एग्जाम्पल दिखाते हैं। क्या है, यहाँ पर इन सारों को डिलीट कर देते हैं। अब यहाँ पर हम एक फिल्टर लगाना चाहते हैं। हमारे पास है मैटे, मैटे ऑप्शन में गए, यहाँ से दो फिल्टर हैं यहाँ पर, एक है मास्क फेदर, एक है मास्क शेप। इनको यहाँ से पिक करते हैं और ड्रॉप करते हैं।
इस समय यहाँ पे फिल्टर देखिए कैसा शो कर रहा है। इस समय हम इस पर यदि यहाँ पर फेदर का इफेक्ट यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ फेदर का इफेक्ट दिखाई नहीं पड़ रहा है, आपके स्क्रीन पे शो नहीं कर रहा है इसका इफेक्ट। यदि यही मास्क फेदर को हम मास्क शेप के नीचे लेकर के आ जाएं, इसके ऊपर लगा दें, तो आपको इसका इफेक्ट दिखाई पड़ने लगेगा। यह तो एक छोटा सा एग्जाम्पल है जिससे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं क्लिप पे लगाए गए फिल्टर्स के क्रम से कितना इफेक्ट पड़ता है।